दोस्तों KLD CLSSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं भारत और नेपाल के बीच में क्या ऐसे समझौते हैं जिससे नेपाल और भारत दोनों देशों को फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि ये जो मीटिंग है ये नेपाल के काठमांडू कह सकते हैं कि जो कह सकते हैं कि राजधानी है, वहाँ पे ये तीन दिवसीय चल रही है और कल से ही इसकी बैठक चल रही है। तो इसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ कि इस बैठक में क्या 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 कह सकते हैं कि ये समझौते हुए हैं जिससे दोनों देशों के बीच में फ़ायदा होने वाला है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, लिखा भी है कि भारत और नेपाल कह सकते हैं कि भारत से नेपाल जाना या नेपाल से भारत आना अब होगा आसान। क्यों? क्योंकि जो समझौता है वो उससे कह सकते हैं कि 50 किलोमीटर की जो दूरी होगी, जो हमको घूम के जाना पड़ता था भारत से नेपाल में, वो अब कम होगी, जिससे कहीं ना कहीं भारतवासियों को ज़्यादा फ़ायदा होगा और नेपाल वासियों को फ़ायदा होगा, क्योंकि व्यापार इसी के माध्यम से अब आसानी से होगा। जो जैसे कह सकते हैं कि अभी हमको घूम के इस तरह से नौतनवा या सोनौली बॉर्डर से होकर जाना पड़ता था, जहाँ पर बहुत ही लंबा कह सकते हैं कि जाम लगा हुआ था, घंटे दो दो घंटे का, उससे हमें राहत मिलेगी और जिससे जो हमारा व्यापार होगा, जो और कह सकते हैं कि मुद्दे हैं, उससे कहीं ना कहीं हमें दोनों देशों को फ़ायदा होने वाला है। तो चलिए मैं आपको विस्तार से बात करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं आपको मैप दिखाने वाला हूँ कि कहाँ पे ये जो कह सकते हैं कि बाईपास है वो बनाया जाएगा, जिससे दोनों देशों को फ़ायदा होगा। तो ये तो नेपाल का कह सकते हैं कि मैप है, ये है कह सकते हैं कि यहाँ पे ये समझौता किया गया है, भारत सरकार ने इसकी मंजूरी दे दी गई है और अगले महीने से ही इसका निर्माण शुरू कर दिया जाएगा। इसके लिए भारत सरकार ने थ्री पॉइंट एट एट कह सकते हैं कि तीन दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए कह सकते हैं कि जारी कर दिया गया है और अगले महीने से ही इसकी कार्य शुरू हो जाएगा और मात्र छः महीने के अंदर इसको बना के कह सकते हैं कि बन, बन के तैयार करना होगा, क्योंकि सरकार ने ये कहा कि मात्र छः महीने के अंदर इसको बनाना होगा, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं दोनों देशों का जो व्यापार है वो व्यापार है वो आसानी से नहीं हो पा रहा है, या जो यात्री हैं इस देश से उस देश में कह सकते हैं कि चाहे वो व्यापार करने के लिए या किसी भी तरह से पर्यटन के रूप में जाते हैं, वो उससे कह सकते हैं उसको बढ़ावा देने के लिए ये जो बाईपास होगा बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। क्योंकि जो ये जो दूरी है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो दूरी होगा चाहे वो महाराजगंज या कुशीनगर कप्ता कप्तानगंज से पोखरा जाना हो या काठमांडू जाना, यहाँ तक के अगर आप जाएंगे तो आपको कह सकते हैं कि पचास किलोमीटर की जो दूरी होगी वो आप आपको कम तय करना होगा, जिससे आपको जो समय होता था जैसे पचास किलोमीटर की दूरी अगर आप बस से जाते हैं तो आपको कम से कम एक घंटे से अधिक का जो समय होगा आपका बच जाएगा। आप अपने ही कह सकते हैं कि सवारी से जा रहे हैं तब भी आपका एक घंटे का समय बचता बचता है, चाहे वो पैसा बचे या हर प्रकार से आपकी बचत होगी, चाहे वो भारतवासी हो या नेपालवासी, दोनों के लिए ये फ़ायदा होगा। और कई ऐसे चीज़ों के लेकर समझौता हुआ, जैसे विद्युत को लेकर दोनों देशों के बीच में समझौता है। कुल मिला के जो ये तीन दिवसीय जो बैठक चल रही है नेपाल में काठमांडू में कह सकते हैं, उसमें कह सकते हैं कि कुल मिला के बारह अहम कह सकते हैं बिंदु पे समझौते होने वाले हैं। और ये तीन दिवसीय है तो ये कह सकते हैं कि मंगलवार से चल रहा है और जैसे ही वहाँ से कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन आएगी इन इन बिंदुओं पर समझौता मैं आपको जरूर बताऊँगा। तो अभी जैसे ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन ये आ रही है कि ये जो बाईपास है इसकी जो लंबाई है, जो यहाँ पे कह सकते हैं मैं आपको मैं मैं दिखा रहा हूँ, ये कह सकते हैं कि आपका ये स्थान है जिसका नाम है ठूठी बारी, ये कह सकते हैं कि महाराजगंज जो जिला है वहाँ से ये स्थान पड़ता है ठूठी बारी। यहाँ से लेके कह सकते हैं कि नेपाल के महेशपुर तक का ये बाईपास बनाया जाएगा, जिसकी लंबाई कुल अगर बात किया जाए तो 800 कह सकते हैं कि 45 मीटर है, जिससे कहीं ना कहीं दोनों देशों को फ़ायदा होने वाला है। इसके लिए सरकार ने 3.88 कह सकते हैं कि करोड़ रुपए जारी कर दिया और मात्र छः महीने में इसको बना के चालू करना होगा, जिससे दोनों देशों को फ़ायदा होने वाला है। तो ये थी हमारी आज की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको ज़रूर सूचित करूँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये सब यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं कि क्या कह सकते हैं कि कब हमको कह सकते हैं इसके पहले हमको कहाँ से घूम के जाना होता था। कह सकते हैं कि जैसे सोनौली बॉर्डर से अभी हमको जाना होता है, वहाँ पे लंबा जाम दो दो घंटे तीन तीन घंटे का लग जाता है, जिससे दोनों जो देशों का चाहे व्यापार होता है वो कहीं ना कहीं प्रभावित होता है, या दोनों देश के जो यात्री होते हैं या भाई यहाँ से आप नेपाल में घूमने जाते हैं, तो इसके लिए कैसे दोनों देशों पर विचार विमर्श हो रहा। और ये जो तीन दिवसीय जो कहते कि बैठक हो रही, जैसे ही फैसला आएगा, जैसे ही कोई ऐसी समझौता आएगी, मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। इसी प्रकार से बने रहें आप सभी दोस्तों का KLD CLSSES की ओर से धन्यवाद।